हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम आपको एक नई कहानी सुना रहे हैं। शायद आपने ये कहानी पहले ना कभी सुनी हो। चलिए शुरू करते हैं। आज की कहानी का नाम है कुरूप पेड़। बहुत समय पहले एक जंगल में बहुत सारे सीधे तने हुए सुंदर सुंदर पेड़ थे। उसी जंगल में एक पेड़ अलग थलग सा था। उसका तना झुका हुआ और टेढ़ा मेढ़ा था। उसकी डालियाँ भी टेढ़ी मेढ़ी थीं। अपनी इस हालत की वजह से वह पेड़ काफ़ी उदास रहता था। जब भी वह दूसरे पेड़ों की ओर देखता तो आह भरने लगता, काश मैं भी बाकी पेड़ों की तरह सुंदर होता। भगवान ने मेरे साथ बड़ा अन्याय किया है। एक दिन एक लकड़ लकड़हारा उस जंगल में आया। लकड़हारा यानी लकड़ी काटने वाला। उसकी निगाह उस टेढ़े मेढ़े पेड़ पर पड़ी। वह तिरस्कार भरे स्वर में बोला, यह टेढ़ा मेढ़ा पेड़ मेरे किस काम का? और तब उसने बाकी सारे सीधे और सुंदर पेड़ों को काट डाला। तब उस टेढ़े मेढ़े पेड़ को समझ में आया कि भगवान ने उसे टेढ़ा मेढ़ा और कुरूप बनाकर उसके साथ कितना अच्छा किया, क्योंकि उसके इसी आकार की वजह से ही उसकी जान बच गई। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें भगवान ने जैसा बनाया है, हमें उससे संतुष्ट रहना चाहिए। कभी भी भगवान से, ईश्वर से शिकायत नहीं करनी चाहिए कि हमें ये नहीं मिला, हमें ये नहीं दिया, हमारे पास पैसे नहीं है, हम तो गरीब हैं, हम तो सुंदर नहीं है, हमारे पास कपड़े नहीं है, हमारे पास धन दौलत नहीं है, हमारे पास अच्छा मकान नहीं है। तो जो ईश्वर ने आपको दिया है उसमें संतुष्ट रहो और फिर आप जब संतुष्ट रहोगे तो सब्र का फल आपको अच्छा ही मिलेगा। सब्र का फल और मेहनत का फल हमेशा मीठा ही होता है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अच्छी अच्छी नई नई प्रेरणादायक कहानियाँ सुनने के लिए धन्यवाद।